Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज फैक्टराइजेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। ये दो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, ध्यान से देखिए। अगर हमें इन्हें फैक्टराइज करना हो तो देखिए यहाँ पर ये bracket two A plus three B whole square है, इसको Solve कर सकते हो A square plus B square plus two A B लगाकर, लेकिन वो लेंदी होगा। हम इसको कैसे करेंगे ये बहुत ध्यान से देखना। Two A plus three B square, keep it as it is. ये जो सिक्सटीन सी स्क्वायर है ना, इसको फोर सी होल स्क्वायर लिख सकते हैं। फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, सी का स्क्वायर सी स्क्वायर भी आ गया। अब हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला लग सकता है। कौन सा फॉर्मूला लग सकता है? ये वाला, x square minus y square is equal to x plus y x minus y. क्योंकि हम इसको, ये देखिए ये पूरी टर्म मेरी x हो गई, ये मेरी y हो गई, तो x square minus y square बन रहा है। तो मैं इसको क्या लिखूंगा, डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगाऊंगा, x प्लस वाई, x मतलब two A plus three B, फिर प्लस वाई मतलब ये पीछे वाली टर्म, ये लीजिए, ये मेरा फर्स्ट ब्रैकेट बन गई। फिर x minus y, that means two A plus three B minus y मतलब माइनस लगाकर ये पीछे वाली टर्म फोर सी। तो बस यही आंसर है, मुश्किल नहीं है, देखिए बिल्कुल इजी है। अभी हमारा ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, होगा ये भी इसी मेथड से। अभी इसमें अगर आप देखेंगे ना, हंड्रेड को हम टेन स्क्वायर लिख लेंगे, ठीक है जी, और ये x माइनस फाइव का स्क्वायर एज इट इज रहेगा। लेकिन अब इसमें क्या चेंज होगा, क्योंकि ना यहाँ पर देखो two A plus three B पहले आ रहा था, तो मेरे को प्लस माइनस साइन की कोई प्रॉब्लम नहीं आई। जब यहाँ पर आप लिखोगे, मैं इसको इधर कंटिन्यू कर रहा हूँ, जब इधर आप लिखोगे ना तो क्या बनेगा, x प्लस वाई लगाना है, देखो ये x हो गया, ये y हो गया, प्लस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, x लिखा प्लस y भी लिख दिया, ten plus x minus five, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब मेरे को ये x माइनस फाइव लगाना है ना, तो ये अक्सर कई बच्चे गलतियां कर देते हैं, टेन माइनस, जब नेगेटिव साइन है ना तो x माइनस फाइव को एक बार ब्रैकेट में लिखो, क्यों ब्रैकेट में लिखो? क्योंकि साइन चेंज करने होते हैं। अगर आप ब्रैकेट में लिखने की आदत नहीं डालते तो साइन चेंज नहीं करते और गलती हो जाती है। तो अभी यहाँ देखिए, ये टेन में से फाइव माइनस करोगे तो फाइव, फाइव प्लस एक्स बन जाएगा। प्लस एक्स तो एज इट इज रहा, टेन में से फाइव माइनस किए फाइव। और इधर यहाँ क्या होगा, माइनस एक्स और ये माइनस माइनस प्लस फाइव हो जाएगा। मेन यही पॉइंट रहता है जिसको देखना होता है। और अगले स्टेप में आप फाइनल आंसर लिख सकते हो, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन। तो ये देखिए इसका फाइनल आंसर ये बना, five plus x fifteen minus x. I hope आपको ये जो दो टाइप्स आज किए ये क्वेश्चन समझ आ गए हैं। देखो हमने A square minus B square लगा के किया ये वाला फॉर्मूला। आप चाहते तो इसको ओपन कर सकते हो A minus B whole square को, इधर A plus B whole square को, लेकिन वो लेंदी हो जाता। ये ईजीएस्ट वे है कम स्टेप्स में इस क्वेश्चन को करने के लिए। आई होप आपको समझ आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.